नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। पोलैंड और यूक्रेन की ऐतिहासिक यात्रा पर पीएम मोदी 23 अगस्त को जाएंगे यूक्रेन, राष्ट्रपति जेलेंस्की से करेंगे मुलाकात। यात्रा से पहले पीएम मोदी ने जताई यूक्रेन संघर्ष के शांतिपूर्ण समाधान की उम्मीद। कोलकाता रेप हत्याकांड पर फंसती जा रही सीएम Mamata Banerjee, ममता के इस्तीफे की मांग तेज। बीजेपी का पांच दिनों का विरोध प्रदर्शन, डॉक्टरों ने निकाला पैदल मार्च, विरोध में सड़क पर उतरे Saurav Ganguly. एससी एसटी आरक्षण को लेकर आज भारत बंद, पटना में लाठीचार्ज, यूपी में सब कंट्रोल, कहीं स्कूल बंद, कहीं रेलवे ट्रैक जाम, कहीं आगजनी तो कहीं भारी हंगामा, कई राज्यों में भारत बंद बेअसर। बदलापुर की घटना पर एक्शन में महाराष्ट्र सरकार, जांच के लिए बनाई गई एसआईटी, विपक्ष का विरोध जारी। MVA ने लिया बड़ा फैसला, 24 अगस्त को Maharashtra Band का ऐलान। पाकिस्तान में ईशनिंदा से जुड़े फैसले पर भारी बवाल, चीफ जस्टिस को पकड़ने सुप्रीम कोर्ट में घुस गई कट्टरपंथी भीड़, संसद पर भी हमला। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात पीएम मोदी के पोलैंड यूक्रेन दौरे की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पोलैंड और यूक्रेन के तीन दिवसीय दौरे पर रवाना हो चुके हैं। ये दौरा कई मायनों में ऐतिहासिक है, क्योंकि 45 साल बाद ये पहली बार है कि कोई भारतीय प्रधानमंत्री पोलैंड का दौरा कर रहा है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री मोदी का ये दौरा यूक्रेन के साथ भी भारत के रिश्तों को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाने का एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। पीएम मोदी के स्वागत की जबरदस्त तैयारियां हैं। वहां लोग बेसब्री से पीएम मोदी का इंतजार कर रहे हैं। पीएम मोदी के इस दौरे पर दुनिया भर की नजर है, क्योंकि पोलैंड के बाद पीएम मोदी यूक्रेन जाएंगे और राष्ट्रपति जेलेंस्की से मुलाकात करेंगे। पीएम मोदी 23 अगस्त को पोलैंड से ट्रेन के जरिए यूक्रेन जाएंगे। इसके लिए 10 घंटों तक ट्रेन में यात्रा भी करेंगे। यूक्रेन दौरे को लेकर पीएम मोदी ने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि मैं राष्ट्रपति जेलेंस्की के निमंत्रण पर यूक्रेन जा रहा हूं। ये यात्रा उनके साथ पहले की चर्चाओं को आगे बढ़ाने और भारत यूक्रेन मित्रता को और गहरा करने का अवसर है। साथ ही पोलैंड यात्रा को लेकर प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत पोलैंड के बीच गहरी दोस्ती संजोए हुए है। पीएम मोदी का यूक्रेन और पोलैंड का यात्रा कितना इंपॉर्टेंट है?
देखिए, पोलैंड के बारे में तो लोग जानते नहीं हिंदुस्तान में, किस तरह से हिंदुस्तान की पिछली सरकारों ने इतने इंपॉर्टेंट कंट्री को इग्नोर करके रखा, जबकि हमारे ताल्लुकात इस तरीके के हैं कि लोग जानते नहीं हैं।
1939 में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर की शुरुआत हो रही थी तो लगातार पोलैंड के ऊपर जर्मनी और रूस ने दोनों ने हमला किया, तो वहां से बहुत सारे पोलिश नेशनल वहां से भागे, इंग्लैंड से मदद मांगी, तो उनको रिफ्यूजी की तरह हिंदुस्तान ने शरण दिया था। उस समय हिंदुस्तान में ब्रिटिशर्स का राज था, तो कोल्हापुर, जामपुर, जामनगर में दो जगह पोलैंड के लोग जो है यहाँ पे रहे। फिर उसके बाद जब युद्ध खत्म हुआ वो लोग वापस गए, कोई इंग्लैंड चला गया, कोई वापस पोलैंड गया। तो ये दोस्ती है हमारी। अभी जब ये यूक्रेन वॉर शुरू हुआ तो आपको याद होगा ऑपरेशन गंगा, उस समय मंत्री हुआ करते थे जनरल वीके सिंह, उन्होंने एक ऑपरेशन लीड किया था कि यूक्रेन से तमाम इंडियन स्टूडेंट्स को निकाला जाए। तो वहां से निकाल तो लेते थे ये लोग, लेकिन फ्लाइट तो वहां से थी नहीं, तो किस मुल्क के जरिए हिंदुस्तानी वापस आए? तो वो पोलैंड के जरिए। पोलैंड की सरकार ने बड़ी मदद की थी। तो दोस्ती तो है ही, इसको निभाना भी चाहिए, लेकिन दुनिया भर की नजर पोलैंड से ज्यादा प्रधानमंत्री के यूक्रेन विजिट की है। बड़ा क्रिटिसिज्म हुआ था वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा जब प्रधानमंत्री मोदी अभी मॉस्को गए थे, पुतिन साहब से मिले थे। अब यहां से न्योता आया है तो वहां जा रहे हैं। आप देखिए कि इतने क्रिटिकल सिचुएशन में जहां पूरी दुनिया इस यूक्रेन वॉर को लेकर के बिल्कुल दो पोल में डिवाइडेड है, हिंदुस्तान शायद अकेला ऐसा देश है पूरी दुनिया में जो दोनों से बात कर सकता है, दोनों से दोस्ती है और एक independent sovereign autonomous foreign policy अख्तियार कर सकता है।
जी, अब बात करते हैं कोलकाता रेप और हत्या मामले में चारों तरफ से फंसी Mamata Banerjee की। कोलकाता रेप मर्डर केस में Mamata Banerjee बुरी तरह से घिरी हुई हैं। चौतरफा फजीहत हो रही है। कलकत्ता हाईकोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक आरजीकर मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और फिर हत्या के बाद भीड़ का हमला, इस पूरे प्रकरण ने पश्चिम बंगाल की पुलिस और प्रशासनिक मशीनरी को कटघरे में खड़ा कर दिया है। आज डॉक्टर्स और छात्रों ने विरोध मार्च निकाला। ये मार्च सीबीआई कार्यालय तक निकाला गया। बीजेपी भी हमलावर है। बीजेपी घटना के खिलाफ आज से पांच दिन तक श्याम बाजार मेट्रो स्टेशन के पास धरना प्रदर्शन करेगी। कलकत्ता हाईकोर्ट ने प्रदर्शन की अनुमति दे दी है, तो वहीं Saurav Ganguly भी ममता के खिलाफ सड़कों पर उतर आए हैं। चारों तरफ से Mamata Banerjee घिर गई है, लेकिन जिस तरह से ये विरोध प्रदर्शन बढ़ता ही जा रहा है, कैसे फंस गई है Mamata Banerjee?
देखिए, Mamata Banerjee दलदल में फंस गई है, इसमें कोई डाउट नहीं है। दिक्कत क्या है कि इनकी लेजिटिमेसी, पश्चिम बंगाल के एक लेजिटिमेट लीडर की जो साख इनकी थी, वो अब सवालों के घेरे में है। उनका बर्ताव, जिस तरीके से वो अपराधियों को बचाने में, जिस तरह से चीजों को हैंडल करने में आपसे गलती हुई, आपके अब अपने लोगों ने भी विद्रोह करना शुरू कर दिया है। भाई कहाँ है अभिषेक बनर्जी? वो तो कहीं नजर नहीं आ रहे। आप धरना प्रदर्शन पर निकलती हैं, वो कहीं नजर नहीं आ रहे। उनका बयान आ रहा है कि भाई गोली मार देना चाहिए, एनकाउंटर कर देना चाहिए। किसका? ये डॉक्टर्स का, ये सारे लोग जो इसमें शामिल हैं वो स्टूडेंट्स के साथ नजर आ रहे हैं, डॉक्टर्स के साथ नजर आ रहे हैं। आपकी पार्टी के लोग सरकार के खिलाफ ही बयान दे रहे हैं। जनता थू थू कर रही है कि ये वो Mamata Banerjee नहीं है जो नादिया रेप कांड के बाद न्याय दिलाने के लिए ज्योति बसु से जाके भिड़ गई थी। तो एक तो बहुत बड़ी क्राइसिस में Mamata Banerjee है। Mamata Banerjee से मिसकैलकुलेट हो गया ये पूरा माजरा। उनको लगा कि वो दमन, तानाशाही और पावर के आधार पे वो इस Protest को कंट्रोल कर पाएंगी, लेकिन ये Mamata Banerjee के राजनीति के लिए एक भूकंप जैसा दिख रहा है। Mamata Banerjee is in deep trouble.
जी, अगली खबर में बात भारत बंद की। एससी एसटी आरक्षण में क्रीमी लेयर लागू करने संबंधित सुप्रीम कोर्ट के फैसले के विरोध में आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति ने आज भारत बंद का ऐलान किया था। भारत बंद का समर्थन कई दलित संगठनों ने किया। सपा और बसपा ने भारत बंद का खुलकर समर्थन किया। भारत बंद को सफल बनाने के लिए विभिन्न संगठनों के लोग सड़कों पर उतरे। कहीं यातायात व्यवस्था बाधित की गई तो कहीं ट्रेन को रोककर पटरी पर जमा आंदोलनकारियों ने नारेबाजी की। हालांकि भारत बंद का असर हर जगह देखने को नहीं मिला, पर बिहार से बवाल की खबरें सबसे ज्यादा आई। बिहार की राजधानी पटना में भारी बवाल हुआ। पटना के डाक बंगला चौराहे पर पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच में झड़प हुई। प्रदर्शनकारियों ने आरा, दरभंगा और मधुबनी में ट्रेन को रोककर प्रदर्शन किया। पुलिस ने बैरिकेडिंग कर रखी थी, लेकिन प्रदर्शनकारियों ने बैरिकेडिंग तोड़ दी। इसके बाद पुलिस ने भीड़ को तितर बितर करने के लिए वाटर कैनन का प्रयोग किया, लेकिन प्रदर्शनकारियों के नहीं मानने के बाद पुलिस को लाठीचार्ज करना ही पड़ा। पटना में कई जगहों पर भारत बंद का असर देखा गया। राजस्थान में भी भारत बंद का जमकर विरोध हुआ। सारी दुकानें आज बंद रही। भारत बंद को लेकर एससी एसटी में दो फाड़ की स्थिति भी नजर आई। एक धड़ा समर्थन में तो दूसरा विरोध में आज नजर आया। चिराग पासवान ने भारत बंद का समर्थन किया, क्या इसी वजह से सबसे ज्यादा विरोध का असर बिहार में?
देखिए, कहीं कोई असर नहीं है बिहार में। इसलिए लोग चर्चा कर रहे हैं क्योंकि बिहार में धरना प्रदर्शन होता है, लाठी चल जाता है, तस्वीरें आ जाती है। भाई दिल्ली हो, पंजाब हो, मुंबई हो, कहीं कोई तो नजर नहीं आया कि ऐसा कोई बहुत बड़ा भारत बंद ऐसा हो जाए कि बहुत लोग पार्टिसिपेट कर रहे हों। हर जगह धरना प्रदर्शन करने वाले कौन थे? राजनीतिक दल के लोग।
ये अगर आप उसकी गंभीरता को समझे तो ये एक फेल्ड भारत बंद था, फेल्ड भारत बंद। और वो इसलिए क्योंकि ये जो विपक्षी दल आरक्षण, क्रीमी लेयर, एससी एसटी के नाम पे ये जो गंदी राजनीति करने के लिए उतरे हुए हैं, उसको जनता का समर्थन नहीं है। यहां उनको दलितों का भी समर्थन नहीं है। इसमें मलाई खाने वाले, हलवा चाटने वाले लोग, ये सारे लोग जो एक तमाशा क्रिएट कर रहे थे, इसलिए जनता नहीं आई, इसलिए वो सारा कुछ फेल हुआ है। आप देखिए ये क्या विपक्षी पार्टियां संविधान लेकर के घूम रहे हैं। बेसिक चीज को समझिए, ये धरना प्रदर्शन किसके खिलाफ है? सरकार तो ये कानून लेकर के आई नहीं। ये धरना प्रदर्शन आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ भारत बंद का आह्वान करोगे और ये भी कहोगे कि हम संविधान को मानने वाले लोग हैं। ये तो विरोधाभास है। और इसलिए ये जो भारत बंद किया गया है, आप यकीन मानिए आज से छह महीने बाद ये लोग इस कुकृत्य के लिए माफी मांगेंगे, क्योंकि इनके खिलाफ ही दलित समाज के लोग खड़े होंगे, गरीब लोग खड़े होंगे और इनको कहेंगे कि अपनी गंदी राजनीति बंद करो।
जी, तो आज भारत बंद को लेकर बवाल नजर आया, तो वहीं महाराष्ट्र के बदलापुर की घटना को लेकर MVA ने भी Maharashtra Band का ऐलान किया है। दरअसल महाराष्ट्र के बदलापुर के एक स्कूल में दो बच्चियों के साथ हुए यौन शोषण के बाद से राज्य में बवाल मच गया। लोगों में गुस्सा भरा हुआ है और सभी सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इस बीच आज विपक्षी महाविकास अघाड़ी ने 24 अगस्त को Maharashtra Band का आह्वान किया है। साथ ही बदलापुर यौन उत्पीड़न मामले में पुलिस या प्रशासन की लापरवाही की जांच के लिए महाराष्ट्र सरकार ने एसआईटी का गठन भी कर दिया है। इसका नेतृत्व आईजी आरती सिंह कर रही है। एसआईटी की टीम पीड़ित बच्ची के घर आज बयान लेने पहुंची, तो वहीं इस घटना के बाद लोग काफी ज्यादा आक्रोशित हो गए थे और रेलवे ट्रैक जाम कर दिया था। स्कूल में तोड़फोड़ भी की गई थी, जिसके बाद पुलिस ने लाठी चार्ज किया। अब इस मामले में विरोध में प्रदर्शन कर रहे करीब 300 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। पुलिस ने 40 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बदलापुर मामले में कुल 5 एफआईआर अब तक दर्ज की है। पुलिस की कार्रवाई तो जारी है, लेकिन MVA का कहना है कि वो Maharashtra Band करेंगे।
देखिए, महाराष्ट्र बंद करने की कोई आवश्यकता नहीं थी, लेकिन आप राजनीति करने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र है, लेकिन देश की जनता भी देख रही है। दिक्कत क्या है, ये विपक्षी पार्टियां महाराष्ट्र के केस को बंगाल के केस से जोड़ के देखना चाह रही, जो मेल खा नहीं रहा तो इसलिए राजनीति हो रही है।
जो कुछ भी घटना घटी है वहां पे, उसके लिए करंट गवर्नमेंट को माफी मांगनी चाहिए, ये इंश्योर करना चाहिए कि कोई भी बचे ना। लेकिन इसके ऊपर जो राजनीति हो रही है, जो बंगाल के साथ इसको मेल खिलाया जा रहा है, वो इसलिए भी नहीं है कि आप देखिए कि किस तत्परता के साथ एक्शन लिया गया पुलिस वालों के खिलाफ। एफआईआर दर्ज करने में तेरह घंटे का विलंब हुआ, भाई क्यों विलंब हुआ? ये तो जवाबदेही देनी पड़ेगी, गृह मंत्री को जवाब देना चाहिए। सरकार लुंजपुंज तरीके से इस तरह के केसेस को डील नहीं कर सकती। बड़े-बड़े अधिकारियों को भी लाइन हाजिर करना चाहिए कि भाई छोटे-छोटे बच्चों के साथ ये कुकर्म हो रहा है, मामला संज्ञान में आया, फिर ये लापरवाही किस बात के लिए? और जिन जिन लोगों ने लापरवाही की है उनके खिलाफ भी केस दर्ज होना चाहिए। बट हैविंग सेड this, जो लोग दोनों घटना को इक्वली जोड़ करके देख रहे हैं तो वो समझना जरूरी है कि मुख्यमंत्री शिंदे आरोपियों को बचाने के लिए धरना प्रदर्शन करने के लिए नहीं उतरे। मुख्यमंत्री शिंदे वहां के प्रिंसिपल को, स्कूल के प्रिंसिपल को हटाने के बाद कहीं दूसरी जगह उनका ट्रांसफर नहीं किया। वहां पे आप शांति प्रदर्शन नहीं कर रहे थे, जो आपका प्रदर्शन वो इसलिए गिरफ्तारी हो रही है, डंडा चल रहा है, क्योंकि आप इसे वायलेंट कर दे रहे हो। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि प्रदर्शन करने का अधिकार तो है, लेकिन आप वायलेंस नहीं कर सकते, लेकिन आप लोगों ने किया। तो एक जो दोनों को बराबर तरीके से पेश करने की जो कोशिश है वो एक तो गलत है। रही बात इस घटना की, तो इस घटना में जो शामिल लोग हैं उनको कभी किसी भी तरह की कोई राहत नहीं मिलनी चाहिए। और सरकार को, जो सरकार से गलती हुई, गृह मंत्री को, मुख्यमंत्री को इस घटना के फौरन बाद उनको वहां भी जाना चाहिए था, उनको पब्लिक स्टेटमेंट अवश्य देना चाहिए था।
जी, आज की आखिरी खबर में बात पाकिस्तान में ईशनिंदा पर मचे बवाल की। पाकिस्तान में एक बार फिर से कट्टरपंथियों का आतंक देखने को मिला है। ईशनिंदा के फैसले के विरोध में सैकड़ों की संख्या में कट्टरपंथी सुप्रीम कोर्ट में ही घुसने लगे। पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने एक अहमदिया शख्स को ईशनिंदा के आरोपों से बरी कर दिया था। इस बात से कट्टरपंथी इतना ज्यादा नाराज हो गए कि उन्होंने चीफ जस्टिस के सिर पर एक करोड़ का इनाम रख दिया। भारी बवाल किया। पुलिस की कड़ाई के बावजूद प्रदर्शनकारी बवाल मचाते संसद भवन और सुप्रीम कोर्ट की इमारत तक पहुंच गए, जमकर नारेबाजी की और फैसले को वापस लेने की मांग की गई है। ये क्या रवैया है सुप्रीम कोर्ट और संसद भवन को घेरकर इस तरह से?
भाई सुप्रीम कोर्ट क्या होता है? सुप्रीम कोर्ट क्या होता है? कोई डेमोक्रेसी, कोई इस्लामिक मुल्क में कोई डेमोक्रेसी सुप्रीम कोर्ट चलता नहीं है। ये दिखावा है।
अहमदिया को दरअसल ये लोग मुसलमान मानते ही नहीं है। सब सर्टिफिकेट बांटने वाले मौलवी मौलाना देश के अंदर दुनिया में है। उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि अहमदिया मुसलमान नहीं होते हैं। भाई तुम कौन होते हो? अब उनके ऊपर इस निंदा का आरोप लगा था, उस आरोपों को खारिज कर दिया गया। भाई खारिज कर दिया गया, आप अपील में जाएंगे। भाई सुप्रीम कोर्ट वहां भी हिंदुस्तान की तरह ही सिस्टम है, अगर कोई फैसला आ गया आप उसको अपील करें, और अगर रूल ऑफ लॉ है कहीं पे तो सुप्रीम कोर्ट की बात को तो मानना पड़ेगा। लेकिन इन्होंने क्या किया, ये घुस गए। हिंदुस्तान में भी होगा कभी, ये ध्यान रखिए। ये जिस तरीके से हम लोगों ने यहां पे संविधान को ताक पे रखकर अलग अलग विभिन्न विभिन्न समुदायों को अलग अलग तरीके से अधिकार दे रखा है, कल यही कहेंगे। मैं तो सुन रहा था बहुत सारे मौलवी मौलाना कहते हैं कि भाई हिंदुस्तान में जो है दारुल कज़ा होनी चाहिए, इस्लामिक कोर्ट होना चाहिए, जहां शरिया के कानून के हिसाब से वहां पे सजा मिले, ये देश का कोर्ट नहीं चलेगा। तो ये तो हालात है। जो लोग सेक्युलरिज्म के नाम पे अपनी आंखें बंद करके बैठे हुए हैं, उनको अपनी आंखें खोल लेनी चाहिए कि जो बांग्लादेश में हो रहा है, जो पाकिस्तान में हो रहा है, वो वायरस हिंदुस्तान में आने में ज्यादा समय नहीं लगेगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।